तो स्वागत है गाइज आपका आज के इस बेहतरीन से वीडियो में। आज के इस वीडियो में गाइज हम जो subwoofer अनबॉक्स करने वाले हैं वो JBM की तरफ से आने वाला अपना 12 इंच का subwoofer है। आप इधर जितने भी फोटो देख पा रहे हैं उससे भी काफ़ी सुंदर अपना subwoofer है। इसमें वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ना ही ये कंपनी ने मुझे अप्रोच किया है। मैंने खुद अपने पैसों से ये प्रोडक्ट ख़रीदा हुआ है ताकि मैं आपको जैसा भी ये प्रोडक्ट है उसका पूरा सही से रिव्यू दे पाऊँ। तो चलिए गाइस, सबसे पहले इसकी साइड में थोड़ा दिखा देता हूँ, उसके बाद हम इसको अनबॉक्स करेंगे। तो इसका जो मॉडल है 12 इंच subwoofer, इसका पावर हैंडलिंग कंटिन्यूस, मतलब ये इसका आरएमएस हो गया है 325 वोट आरएमएस है, सेंसिटिविटी 90 डीबी है और इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स जो कि काफ़ी मायने रखता है वो ये लो अपना 32 हर्ट्ज़ तक लो जाता है और 180 हर्ट्ज़ तक 180 हर्ट्ज़ तक की फ्रीक्वेंसी को ये संभाल सकता है। 4 ओम का नॉर्मल इम्पीडेंस है और प्रोडक्ट डायमेंशन वगैरह इधर है। ये अपना 120 mm ड्यूल मैग्नेट में प्रोडक्ट है। तो चलिए जल्दी से अब इसको अनबॉक्स करते हैं। तो ये देखिए गाइस, ये अपना subwoofer है जिसकी क्वालिटी का अंदाज़ा आप लगा सकते हो। पिछले एक वीडियो में हमने जो World-tech का पूरा ही सील इंक्लोजर आता है उसको अनबॉक्स करके उसकी रिव्यू टेस्टिंग देखी थी, तो उसमें सेम इस कॉन में यूज़ किया हुआ अपना subwoofer था और सेम यही क्वालिटी थी। चलिए उस बात को छोड़ के मैं यहाँ नए सिरे से आपको इसमें बताता हूँ क्या क्या चीज़ है इसमें। सबसे पहले आप ये देखिए, ये आप जो रबर देख पा रहे होगे ना, ये पूरा डिटेच डिटेचेबल है, यानी कि आप इसको अलग कर सकते हो पूरा ही, और जब इसको फिक्स करना हो तो आप इसको लगा भी सकते हो। अब ये डिटेचेबल क्यों देते हैं? मानिए कई लोग इसके ऊपर पूरा ही ग्रिल लगाते हैं, तो अगर आप ये रबर होगा और ग्रिल लगाओगे तो उसका फिनिशिंग नहीं आएगा और सही तरीके से आप इम्प्लीमेंट नहीं कर पाओगे। उस वजह से आपको ये दोनों चीज़ मिलती है कि अगर इसके ऊपर आप ग्रिल लगाते हो तो ये पूरा ही निकल जाएगा। उसके बाद कोन की क्वालिटी मैंने आपको बता दी। इसमें ये पूरा ही रबर सराउंड मिलता है देखने को। ये देखिए, ये जो पूरा होता है ये रबर होता है। अब इसके पीछे का रीज़न मैं बताता हूँ। जो नॉर्मल कोन होते हैं उसमें ये मटेरियल इतना हार्ड नहीं होता है जो नॉर्मल subwoofer आते हैं मिड रेंज में। उस वजह से उसकी जो ये फोम होती, उसकी जो ये सराउंड होती है, इसको फोम का बनाया जाता है और थोड़ा हार्ड बनाया जाता है।
लेकिन ये अपना जो subwoofer है इसमें ये कौन हार्ड मटेरियल का दिया गया है, ये वाला बीच वाला, उस वजह से इसको थोड़ा सॉफ्ट रखा जाता है और रबर सराउंड दी जाती है ताकि परफॉर्मेंस आपको बहुत अच्छी सी मिल पाए। और इसमें आप ये देखोगे तो ये सॉफ्ट रबर सराउंड है, उस वजह से इसकी जो एक्सकर्जन होने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा होने वाली है, यानी कि ऊपर नीचे जो अपना subwoofer होगा जब इसमें बेस पड़ेगा। उसके बाद इसके ये देखिए पीछ इसमें कनेक्टर की बात करें तो इसमें आपको इस प्रकार के पुश कनेक्टर देखने को मिल जाते हैं और उसमें भी आप देखोगे तो ये इसकी थिकनेस आप देख लीजिए। और ये ऐसा नहीं है कि पूरा ही खुला छोड़ दिया गया है, दोनों सिरे से पूरा ही सील्ड किया गया है, आप देख पा रहे होगे तो। ये देखिए इधर भी पूरा सील्ड है और इस ओर भी पूरा सील्ड है। अब इसमें मेरे को एक चीज़ जो मिसिंग लगी है वो ये है कि इसमें कहीं पे भी वॉइस कॉल के लिए वेंट नहीं दिए गए। हालांकि इधर अपना पूरा ही एयरपोर्ट दिया गया है ताकि अपना कूल रह सके और इसकी जो आवाज़ है वो थोड़ी साफ आए। तो चलिए अब इसके टेक्निकल पैरामीटर पे हम चलते हैं। उससे पहले मैं इसकी मैग्नेट साइज़ दिखा देता हूँ। इसमें भी आपको रबर दिया जाता है ताकि जो रस्टिंग वगैरह का इश्यू है वो सोल्व हो सके, वो लुक वाइज भी काफ़ी सही लगे। ये देखिए सेम फ्रेडो की जो रबर आपको मिलती है सेम उसी टाइप की अच्छी क्वालिटी की रबर आपको मिलती है। बे देखिए इसमें 120 ट्वेंटी mm ड्यूल मैग्नेट का यूज़ किया गया है और इसका जो अपना आरएमएस पावर है वो 325 वोट आरएमएस पावर है, जो कि मेरे को एक्चुअल लगता है। इसमें कोई बड़ा चढ़ा के नहीं बोला गया है। अब ये देखिए इसकी मैग्नेट के बारे में इधर मेंशन है 120 60 बाई 40 mm का मैग्नेट है और ये पूरा ही मेड इन इंडिया है। तो इसका जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स वगैरह है वो मैंने बता दिया है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा 35 तक लो जाएगा, उससे लो नहीं जाएगा। जो कि 35 हर्ट्ज़ भी अगर आप 35 हर्ट्ज़ का प्रॉपर इनक्लोजर ट्यून करके बनाओगे तो आपको बेस्ट आउटपुट मिल सकती है इससे। हालांकि हम इसकी टेस्टिंग आगे देखेंगे तब हम तब मैं आपको और कॉन्फिडेंस के साथ बता पाऊँगा कि आपको मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि मैंने अभी तक इसको टेस्ट नहीं किया है, आपके साथ ही टेस्ट करके देखेंगे हम। उसके बाद गाइज आप देखोगे तो इसका जो डिस्टोर्शन लेवल है वो भी काफ़ी कम है। उसके बाद इसमें जो वॉइस कॉइल लगी हुई है वो 2.25 इंच की वॉइस कॉइल लगी हुई है इन आउट डायामीटर के साथ, और इसमें फोर लेयर फोर लेयर की कॉइल का यूज़ किया जाता है जो कि सभी subwoofer में यूज़ होता है। तो चलिए गाइस ये इसके कुछ टेक्निकल पैरामीटर हो गए। अब हम बात करते हैं कि इसको चलाने के लिए आपको कौन से एम्पलीफायर लेना चाहिए, या फिर आपके पास जो मैं बता रहा हूँ वो एम्पलीफायर है तो क्या आपको इसे लेना चाहिए। अगर गाइस आप ये मेरे थ्रू परचेस करते हो तो ये आपको 2350 का देखने को मिल जाएगा, यानी कि तेईस सौ पचास रुपये का। एक साल की आपको जे बी एम की वारंटी मिलेगी।
जो कि आप मेरे थ्रू क्लेम कर सकते हो। लेकिन जब भी आप वारंटी क्लेम करोगे तो इसमें कहीं पे फिजिकल डैमेज नहीं होना चाहिए, दूसरी बात रिपेयर नहीं होना चाहिए, और तीसरी बात ले जाने, ये आपको मेरे एड्रेस पे लेके आना पड़ेगा और वहाँ से ही लेके जाना पड़ेगा। अगर आप आ नहीं पाओगे तो कुरियर चार्ज का कुरियर चार्ज आपको पे करना रहेगा। तो चलिए ये कुछ इसकी बातें हो गई। अब इसके बारे में तो सबसे पहले जो हमारा ध्यान जा सकता है वो यही है Basstube amplifier, जो कि 150 वोट आर एम एस और ये अपना subwoofer 325 आर एम एस का है। इसका जो लुक और इसकी जो ये फ्लेक्सिबिलिटी देख के मेरे को लग रहा है कि इसके साथ बहुत सही तरीके से बच जाना चाहिए। आगे हम टेस्ट करेंगे। बाकी इसको आप टू चैनल फोर चैनल पे आराम से बजा सकते हो ब्रिज मोड पे। तो चलिए गाइज, अब इस फ्रीक्वेंसी जनरेटर की हेल्प से हम 20 हर्ट्ज से लेकर 38 या 40 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी इस पे टेस्ट करके देखते हैं। तो गाइज आपने देखी इस subwoofer की टेस्टिंग। अगर मैं आपको वीडियो में पहले नहीं बताता कि ये Basstube amplifier पे हमने इसको रन करके देखा है, तो आप यही सोचते रहे थे कि ये फोर चैनल या टू चैनल पे इसकी टेस्टिंग दिखा रहा है। इसकी जो थम्पिंग और इसकी जो फ्लेक्स थी subwoofer की, अगर आपने नोटिस की है या अच्छे से रिकॉर्ड हो पाई है तो भाई साहब आपको यकीन मानिए, अगर आप सही से पूरा इंक्लोजर डिज़ाइन करते हो ना इसके लिए, ये ओपन एयर में इतनी फ्लेक्स कर रहा है और इतनी ज़्यादा एयर प्रोड्यूस कर रहा है। अगर आप इसको पूरा ही इंक्लोजर बना के और उसमें Basstube amp भी लगाओगे ना तो आपको कोई कमी नहीं लगेगी। आपका पूरा रूम या जहाँ पे भी आप इसको यूज़ करोगे वो जगह हिल जाएगी, क्योंकि इसकी जो ये सराउंड है ना वो इतनी इतनी अच्छी तरीके से डिज़ाइन की गई है कि इसका जो फ्लेक्स है ना वो कम से कम वोट में ज़्यादा से ज़्यादा निकल के आ रहा है। क्योंकि अगर कोई एक हेवी subwoofer होगा जिसकी कोन बहुत हार्ड होगी तो इस प्रकार का फ्लेक्स आपको मिनिमम वोल्टेज पे कभी देखने को नहीं मिलेगा। शायद इसको देखने के बाद ही अब आपको समझ में आ रहा होगा कि जो World-tech वाले हैं, अभी तक मैंने उसका ही इस प्रकार का subwoofer देखा है, तो क्यों इस प्रकार का subwoofer यूज़ करते हैं Basstube amplifier में छः हज़ार साढ़े छः हज़ार वोट का बोल के।
क्योंकि इसकी जो परफॉर्मेंस है ना वो कम से कम वोल्टेज में ज़्यादा से ज़्यादा निकल के आ रही है। इस प्रकार का पूरा बिल्ड बनाने की सोच रहे हो Basstube amp के साथ और 12 इंच का subwoofer चाहिए तो इससे बेस्ट ऑप्शन अभी तक अपने को नहीं मिला है। आगे आने वाले वीडियो में हम और भी subwoofer और भी कंपनी के एक्सप्लोर करने वाले हैं, लेकिन अभी तक जो हमने टेस्ट किया उसमें Basstube amplifier के लिए 12 इंच subwoofer अगर मेरे से कोई रिकमेंडेशन मांगेगा जो कि मैंने टेस्ट की है तो उसमें ये पहले नंबर पे आएगा। तो यही था गाइस आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अब मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि इस subwoofer के बारे में आप क्या सोचते हो। तो मिलते हैं ऐसे ही कोई और एक नए subwoofer या और एक नए स्पीकर के साथ नेक्स्ट वीडियो में।